नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel S S study में। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है कोशिका। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कोशिका से रिलेटेड महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को कवर करेंगे। तो दोस्तों वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहिएगा और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन पे। पहला क्वेश्चन है, कोशिका की खोज किसने की? आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए रॉबर्ट ब्राउन ने, ऑप्शन बी रॉबर्ट हुक ने, ऑप्शन सी बिरचाऊ ने और ऑप्शन डी सी बेंडा ने। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन बी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने की थी और ये खोज सन सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में की थी। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका सिद्धांत किसने दिया? आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए बोवेरी ने, ऑप्शन बी जॉर्ज पैलेड ने, ऑप्शन सी कार्ल नेगेली ने और ऑप्शन डी स्लाइडेन व स्वान ने। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन डी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। कोशिका सिद्धांत स्लाइडेन व स्वान नामक दो वैज्ञानिकों ने दिया और यह सन 1838 में दिया। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवित कोशिका का सर्वप्रथम अध्ययन किसने किया? आपके ऑप्शन है, option A Antony van Leeuwenhoek, option B George Palade, option C Boveri या ऑप्शन डी बीजमैन। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन ए तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। जीवित कोशिका का सर्वप्रथम अध्ययन एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक नामक वैज्ञानिक ने किया और यह सन 1674 में किया। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका विभाजन को सर्वप्रथम किसने देखा? आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए रॉबर्ट ब्राउन ने, ऑप्शन बी कैमिलो गोल्जी ने, ऑप्शन सी रॉबर्ट बिरचाऊ ने या ऑप्शन डी सी बेंडा ने। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या है? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन सी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। कोशिका विभाजन को सर, सबसे पहले रॉबर्ट बिरचाऊ ने देखा था और ये कब देखा था? 1855 ईस्वी में। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका के अध्ययन को क्या कहा जाता है? आपके ऑप्शन है, option A cytology, option B mycology, option C phycology, option D ecology. बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा?
तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन ए तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। कोशिका के अध्ययन को हम साइटोलॉजी कहते हैं। दोस्तों ये बता दूं मैं कि ये माइकोलॉजी, इसे हम कवक का अध्ययन कहते हैं, फाइकोलॉजी शैवालों का अध्ययन, और इकोलॉजी जो अपन पर्यावरण का अध्ययन करते हैं उसे अपन इकोलॉजी कहते हैं। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से सबसे छोटी कोशिका किसकी है? आपके ऑप्शन है option A mycoplasma gallisepticum, option B Euglena, option C amoeba, option D इनमें से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन ए तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। माइकोप्लाज्मा गैलिसेप्टिकमा की जो कोशिका है वो सबसे छोटी कोशिका कहलाती है। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से सबसे लंबी कोशिका किसकी है? आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए तंत्रिका तंत्र की, ऑप्शन बी अग्नाशय की, ऑप्शन सी लिवर की, ऑप्शन डी आमाशय की। तो बताइए दोस्तों सब सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन ए तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। तंत्रिका तंत्र की कोशिका सबसे लंबी कोशिका कहलाती है। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से सबसे बड़ी कोशिका किसकी है? तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए तंत्रिका तंत्र की, ऑप्शन बी शुतुरमुर्ग के अंडे की, ऑप्शन सी अग्नाशय की और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन बी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। शुतुरमुर्ग के अंडे की कोशिका सबसे बड़ी कोशिका कहलाती है और जो तंत्रिका तंत्र की कोशिका है वो सबसे लंबी कोशिका कहलाती है। ये चीज़ थोड़ी ध्यान रखना दोस्तों, कंफ्यूज करने वाली है। ठीक है, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी कोशिकाएं सुविकसित होती हैं? आपके ऑप्शन है option A prokaryotic, option B eukaryotic, option C A व बी दोनों, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों कौन सी कोशिकाएं सुविकसित होती हैं? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन बी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। यूकैरियोटिक कोशिकाओं को अपन सुविकसित कोशिकाएं भी कहते हैं। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं की कोशिका भित्ति बनी होती है। आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए लिपिड की, ऑप्शन बी सेलुलोज की, ऑप्शन सी का प्रोटीन व कार्बोहाइड्रेट्स की, और ऑप्शन डी पैक्टिन की। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा?
तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन सी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं की कोशिका भित्ति प्रोटीन व कार्बोहाइड्रेट्स की बनी होती है। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं पाई जाती हैं। आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए जीवाणु व नील हरित शैवाल में, ऑप्शन बी कवक में, ऑप्शन सी पादपों में या ऑप्शन डी जंतुओं में। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन ए तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं जीवाणु और नील हरित शैवालों में पाई जाती हैं। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पादप कोशिकाओं की कोशिका भित्ति बनी होती है। आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए पैक्टिन की, ऑप्शन बी प्रोटीन की, ऑप्शन सी सेलुलोज की या ऑप्शन डी स्टार्च की। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन सी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। पादप कोशिकाओं की कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है। तो दोस्तों अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका झिल्ली बनी होती है। आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए लिपिड की, ऑप्शन बी पैक्टिन की, ऑप्शन सी प्रोटीन की या ऑप्शन डी स्टार्च की। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन ए तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। कोशिका झिल्ली लिपिड की बनी होती है। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तारककाय सेंट्रोसोम की खोज किसने की? आपके ऑप्शन है option A Antony van Leeuwenhoek ने, ऑप्शन बी जॉर्ज पैलेड ने, ऑप्शन सी बोवेरी ने या ऑप्शन डी बीजमैन ने। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन सी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। तारककाय की खोज बोवेरी नामक वैज्ञानिक ने की थी। तो दोस्तों अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका झिल्ली की खोज किसने की? आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए बोवेरी ने, ऑप्शन बी जॉर्ज पैलेड ने, ऑप्शन सी कार्ल नेगेली ने, ऑप्शन डी स्लाइडेन व स्वान ने। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन सी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। कोशिका झिल्ली की खोज कार्ल नेगेली ने की थी। ये एक स्विट्जरलैंड का वैज्ञानिक था और इसने कोशिका झिल्ली की खोज 1855 ईस्वी में की थी। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटीन की फैक्ट्री किसे कहा जाता है?
तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए राइबोसोम को, ऑप्शन बी लाइसोसोम को, ऑप्शन सी माइटोकॉन्ड्रिया को और ऑप्शन डी केंद्रक को। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन ए तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। राइबोसोम को अपन प्रोटीन की फैक्ट्री कहते हैं। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राइबोसोम की खोज किसने की? आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए वाटसन व क्रिक ने, ऑप्शन बी रॉबर्ट हुक ने, ऑप्शन सी बोवेरी ने या ऑप्शन डी जॉर्ज पैलेड ने। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन डी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। राइबोसोम की खोज जॉर्ज पैलेड ने सन 1950 में की थी। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राइबोसोम नाम किसने दिया? तो आपके ऑप्शन है option A Richard B Robert ने, ऑप्शन बी सी बेंडा ने, ऑप्शन सी बोवेरी ने, ऑप्शन डी बीजमैन ने। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन ए तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। राइबोसोम नाम रिचर्ड बी रॉबर्ट नामक वैज्ञानिक ने दिया। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राइबोसोम किसका बना होता है? तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए लिपिड का, ऑप्शन बी स्टार्च का, ऑप्शन सी आरएनए व प्रोटीन का और ऑप्शन डी पैक्टिन का। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन सी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। राइबोसोम आरएनए व प्रोटीन का बना होता है। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका का शक्ति केंद्र किसे कहते हैं, यानी कि पावर हाउस ऑफ cell. तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए राइबोसोम को, ऑप्शन बी केंद्रक को, ऑप्शन सी लाइसोसोम को, ऑप्शन डी माइटोकॉन्ड्रिया को। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन डी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का शक्ति गृह या शक्ति केंद्र कहते हैं। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने की? आपके ऑप्शन हैं option A Anto Antony van Leeuwenhoek, option B George Palade, option C Albert von Kölliker और ऑप्शन डी बीजमैन ने। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन सी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। माइटोकॉन्ड्रिया की खोज अल्बर्ट वॉन कोलिकर नामक वैज्ञानिक ने सन अठारह सौ सत्तावन में की। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइटोकॉन्ड्रिया का नामकरण किसने किया? आपके ऑप्शन है option A Richard B Robert ने, ऑप्शन बी सी बेंडा ने, ऑप्शन सी बॉबेरी ने, ऑप्शन डी बीजमैन ने। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन बी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। माइटोकॉन्ड्रिया का नामकरण सी बेंडा ने सन अठारह सौ अट्ठानवे में किया। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका के अणुओं का यातायात प्रबंधक है। आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए गोल्जी काय, ऑप्शन बी तारक काय, ऑप्शन सी केंद्रक, ऑप्शन डी माइटोकॉन्ड्रिया। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन ए तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। कोशिका के अणुओं का यातायात प्रबंधक गोल्जी काय कहलाता है। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोल्जी काय की खोज किसने की? तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए वाटसन व क्रिक ने, ऑप्शन बी रॉबर्ट हुक ने, ऑप्शन सी कैमिलो गोल्जी ने, ऑप्शन डी जॉर्ज पैलेड ने। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन सी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। गोल्जी काय की खोज कैमिलो गोल्जी नामक वैज्ञानिक ने सन अठारह सौ अट्ठानवे में की। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका की आत्मघाती थैली किसे कहते हैं? आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए लवक को, ऑप्शन बी राइबोसोम को, ऑप्शन सी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को, ऑप्शन डी लाइसोसोम को। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा?
तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन डी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। लाइसोसोम को कोशिका की आत्मघाती थैली कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाइसोसोम की खोज किसने की? तो आपके ऑप्शन है option A Antony von Leeuwenhoek ने, ऑप्शन बी डी डुबे ने, ऑप्शन सी बोवेरी ने, ऑप्शन डी बीजमैन ने। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन बी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। लाइसोसोम की खोज डी डुबे नामक वैज्ञानिक ने की। कब की थी ये? 1950 में। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका का प्रबंधक किसे कहते हैं? तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए राइबोसोम को, ऑप्शन बी केंद्रक को, ऑप्शन सी लाइसोसोम को, ऑप्शन डी माइटोकॉन्ड्रिया को। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन बी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। केंद्रक को कोशिका का प्रबंधक कहते हैं। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रक की खोज किसने की? तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए बोवेरी ने, ऑप्शन बी जॉर्ज पैलेड ने, ऑप्शन सी रॉबर्ट ब्राउन ने, ऑप्शन डी स्लाइडेन या स्वान ने। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन सी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। केंद्रक की खोज रॉबर्ट ब्राउन नामक वैज्ञानिक ने की। कब की थी ये? 1831 ईस्वी में। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समसूत्री विभाजन को सर्वप्रथम किसने देखा है? तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए वाल्थर फ्लेमिंग ने, ऑप्शन बी डी डुबे ने, ऑप्शन सी बोवेरी ने या ऑप्शन डी बीजमैन ने। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या है? तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन ए तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। वाल्थर फ्लेमिंग नामक वैज्ञानिक ने समसूत्री विभाजन को सर्वप्रथम देखा था। तो ये कब देखा था? ये देखा था अठारह सौ उन्यासी ईस्वी में। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, अर्धसूत्री विभाजन की खोज किसने की? तो आपके ऑप्शन है option A Antony von Leeuwenhoek ने, ऑप्शन बी है जॉर्ज पैलेट ने, ऑप्शन सी बोवेरी ने, ऑप्शन डी बीजमैन ने। तो बताइए दोस्तों सही आंसर क्या होगा?
तो दोस्तों अगर आपने चुना ऑप्शन डी तो आपने बिल्कुल सही आंसर चुना है। अर्धसूत्री विभाजन की खोज बीजमैन नामक वैज्ञानिक ने की थी। तो दोस्तों यह वीडियो यहाँ पे समाप्त होती है। दोस्तों ये सभी क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं, आप इन्हें एक दो बार रिपीट जरूर कर लें। दोस्तों आपको हमारी वीडियो अगर अच्छी लगी है तो हमारी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।